भारतीय मीडिया को आप जानते हैं निष्कर्ष पे पहुँचने की बहुत जल्दी रहती है, जो मीडिया ट्रायल जिसे नाम दिया जाता है।
द वायर, उसका तो नाम भी ऐसा है कि लायर बोल लो, वायर बोल लो,
हाँ, वो उस कोई गलत नहीं है और अमेरिकी नागरिक के द्वारा चलाया जाता है। खबर छापी, Indian made cough syrup kills 66 children in Gambia, ऐसे उसकी बीबीसी और जो आपका सीएनएन है और जो आपका या इंडिया टुडे है, अधिकतर।
ये शीर्षक ही यही था। मीडिया तो वैसे उतावली लगती है, जहीं पे कुछ भारत विरोधी लगता है कि हाँ इसको लपक लो।
जी बिल्कुल, बिल, बिल्कुल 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 बिल्कुल। हमारा रुख ये नहीं था कि हमें कोई खबर ब्रेक करनी है या हमें बस हाँ आ गया तो हमें फिर मीडिया की तरह जो है फार्मा बैशिंग करनी है या भारत बैशिंग करनी है। हमारा वह कभी भी उद्देश्य नहीं रहता है। तो
नहीं, ये कोविड के बाद से भी हमने देखा है कि भारत का जो फार्मा उद्योग है उसको लेकर के कई तरह के प्रायोजित षड्यंत्र भी हम बोल सकते पूर्वाग्रह उसमें दिखा,
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बड़े प्रायोजन पूर्वाग्रह आप कह सकते हैं कि भारत में आप जानते होंगे एक्टिविस्ट हैं दवाओं के मामले में, दिनेश ठाकुर करके।
ये भी वायर से जुड़े हुए हैं।
जी, ये वायर से जुड़े हुए हैं और बहुत काफ़ी दिनों से जुड़े हुए हैं। उन्होंने क्या किया, ये लोग जैसे ही ये खबर आई, उन्होंने एक बड़ा सा थ्रेड बना के ट्विटर पे डाल दिया कि भारत में दवाओं में नियमनों में यह कमी है, वह कमी है, ऐसा होता है, वैसा होता है। और जो जेनेरिक इंडस्ट्री भारत की बहुत बड़ी है, जेनेरिक इंडस्ट्री दुनिया का दवाखाना है हम, तो उन्होंने उस पर प्रहार करना प्रारंभ कर दिए। मैंने छः तारीख को, छः अक्टूबर को उनके दूतावास में संपर्क साधा, मेरी बातचीत हुई, तो उन्होंने, उनका जवाब यह था कि हम अभी इस विषय में कुछ नहीं कर सकते या ना। और गाम्बिया और भारत के संबंध बहुत अच्छे हैं और वैक्सीन मैत्री के समय हमें वैक्सीन भी दी थी भारत ने।
तो अर्पित, अभी गाम्बिया जो कफ सिरप और सत्तर बच्चों की मौत का मामला, इसमें सबसे ताज़ा न्यूज़, सबसे रिसेंट न्यूज़ क्या है इसमें? नमस्कार दोस्तों, मैं आशीष, आप देख रहे हैं द पैम्फलेट। हमारे साथ हमारे सहयोगी अर्पित त्रिपाठी, स्वागत है आपका। आप पहली बार हमारे वीडियो में आ रहे हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं पश्चिमी अफ्रीकी राष्ट्र गाम्बिया के बारे में, जिसके संबंध में आपने शीर्षक देखे होंगे मुख्य धारा की मीडिया में पिछले कुछ महीनों में कि भारतीय दवा कंपनी, ऐसा ही कुछ है अर्पित?
जी जी बिल्कुल।
भारतीय दवा कंपनी की वजह से गाम्बिया में इतनी बच्चों की मौतें हैं, क्या है क्या नहीं, टीवी में, न्यूज़ डिबेट में, अखबारों में आपने ये सब शीर्षक देखे होंगे। अर्पित ने कुछ रिसर्च की थी इस मामले में कि वाकई में जब इतना उत्सुक क्यों है हमारा मीडिया भारतीय दवा कंपनी का नाम अपने शीर्षकों में रखने में या मतलब अपने टीवी डिबेट में रखने में, और अर्पित ने उस रिसर्च में कुछ तथ्य पाए थे, हम इस वीडियो में उसी पे चर्चा करने जा रहे हैं। और तब क्या हुआ और अभी रिसेंट डेवलपमेंट उसमें क्या है और वही मुख्यधारा की मीडिया आज क्यों मौन है, हम इन सभी तथ्यों पर एक टाइमलाइन के थ्रू हम बात करेंगे। तो अर्पित, स्वागत है। बताइए थोड़ा सा गाम्बिया ड्रग विवाद, कफ सिरप वाला जो मामला था वो क्या था शुरू से लेकर के अब तक, बाढ़ वहां पे आई थी।
धन्यवाद। मैं बताना चाहूँगा, यह जो पूरा मामला है जो बच्चों की दुखद मृत्यु से जुड़ा हुआ है, छोटे बच्चों की, यह पूरा प्रारंभ होता है इस वर्ष के जून जुलाई महीने से। क्योंकि जो गाम्बिया है ये पश्चिमी अफ्रीका में स्थित एक राष्ट्र है और सेनेगल और जैसे राष्ट्रों की तरफ से ये घिरा हुआ है। हर साल यहाँ पे 15-20 सालों से बहुत भीषण बाढ़ आ रही है और अब की जो इस वर्ष जो बाढ़ आई वो बहुत ही भीषण थी। पिछले 50 सालों में सबसे भीषण बाढ़ वो थी, जिन्हें हम फ्लैश फ्लड्स कहते हैं। तो चूंकि जैसा बाढ़ में होता है कि बाढ़ के बाद महामारी आदि फैलती हैं, तो उसके बाद क्या हुआ, जब बाढ़ चली गई तो उसके बाद बच्चों की रहस्यमयी तरीके से मृत्यु चालू हो गई जी गाम्बिया में, और धीमे धीमे आंकड़ा बढ़ने लगा।
गाम्बिया में।
बच्चों में एक बीमारी हुई acute kidney injury, जो कि बाद में पता चला वह होने लगी। तो जब यह आंकड़ा बढ़ने लगा तो उस या जुलाई माह से चालू हुई मौतें और सितंबर तक आते आते इनकी संख्या लगभग तीस हो गई। अब चूंकि बच्चों की रहस्यमयी मौतें किसी भी देश के लिए चिंता का विषय होती हैं, इसलिए अब जब वहां पे यह हुआ तो जो गाम्बिया की सरकार है उसने इसका नोटिस लिया और इस मामले को जांच के लिए भेजा और अपनी कार्रवाई उन्होंने इस पर प्रारंभ कर दी। जो शुरुआती कार्रवाई है उसमें दो तीन बातें निकल के सामने आई। एक कि जो बच्चे अधिकतर जो काल के गाल में जा रहे हैं वो बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों से हैं। दूसरा, वो एक acute kidney injury नाम की बीमारी से पीड़ित हैं अधिकतर, और उनमें बैक्टीरिया का इन्फेक्शन है और यह संभावित हो सकता है कि इन्होंने एक सिरप ली हो, जो पैरासिटामोल सिरप जो आपका बुखार सही करने के लिए दी जाती है, बेबी कफ सिरप बोलते हैं उसे, उन्होंने उसका सेवन किया हो और उसकी वजह से यह acute kidney injury बीमारी हुई हो और जिसने उनकी मृत्यु में परिणित जो है पर हाँ जी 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 बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
बुखार और हाँ, कारण आशंका जताई जा रही है कि हो सकता है कि इस वजह से मौत हुई है,
और जब यह सब मुद्दा उठा, बच्चों की मौतें होने लगी, तो गाम्बिया में जो दवा नियामक एजेंसी है उन्होंने 9 सितंबर को एक अलर्ट जारी किया अपनी तरफ से कि पूरे देश में जितनी भी पैरासीटामोल सिरप हैं उनको ना बेचा जाए, उनका सेवन ना किया जाए और उन्हें अभी होल्ड पे रखा जाए, कृपया आप सेवन ना करें। इसके बाद लेकिन जी जी बिल्कुल एक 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 जी बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि आखिरी जो है रिपोर्ट अब भी नहीं आ सकी है, तो तब तो बहुत ही शुरुआती पीरियड रहा होगा।
सुरक्षा के तौर पर कि अगर हो सकता है अगर ये संभावना हो
तो उन्होंने सारी संभावनाओं को जितना वो टैकल कर सकते थे, जितना वो उस पर काम कर सकते थे, उन्होंने किया। तो उन्होंने उस जो जो सिरप है उनकी बिक्री और सेवन पे रोक लगाई और यह उन्होंने नौ तारीख को कहा। और तेरह तारीख को जब उन्होंने मामला और हाथ से निकलते हुए देखा तो उन्होंने सीधे सीधे उन सिरप को जब्त करने का आदेश दे दिया कि इनको तब तक आप होल्ड पे रख लीजिए, तब तक बिक्री ही मत कीजिए देश में।
जब तक किसी निष्कर्ष पे नहीं पहुंचता है।
जी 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 जी। और उन्होंने वॉलंटियर्स इकट्ठा किए जो कि घर घर जाके कि आपके यहाँ यह सिरप तो नहीं है, हमें दे दीजिए, या मेडिकल्स पे जाके या जहाँ भी फार्मेसी है वहाँ पे उन्होंने क्या किया कि उन सिरप को जब्त करना प्रारंभ कर दिया। अब चूँकि इस मामले की जांच के लिए सैंपल्स लिए जाने थे दवाओं के और बच्चों के जो बीमार हैं या जो मृत हो गए उनके भी, तो उन्होंने उनके सैंपल इकट्ठा किए।
हम्म।
अब चूँकि गाम्बिया एक काफ़ी मैं गरीब गरीब राष्ट्र है और उसके पास अपनी कोई लैब नहीं है जांच करने के लिए, तो उन्होंने जो सिरप थी उनके करीब तेईस अलग अलग तरह की जो कफ सिरप है, पैरासिटामोल सिरप हैं, उनके सैंपल्स लिए और उनको चार देशों में अलग अलग जगह जांच करने के लिए भेजा।
गरीब राष्ट्र है।
तो उन्होंने एक सैंपल घाना भेजा, पड़ोसी राष्ट्र है, एक उन्होंने फ्रांस भेजा और एक स्विट्जरलैंड भेजा। उन्होंने इस तरह से भेजे और यह सितंबर की बात है जब उन्होंने यह सब कार्रवाई की। उसमें जांच में यह पाया गया कि WHO ने यह कहा, यहाँ से WHO की एंट्री होती है क्योंकि WHO अफ्रीकी राष्ट्रों में स्वास्थ्य के क्षेत्र में काम करता है, करने का दिखावा करता है, जैसा भी है।
यहाँ से WHO की एंट्री होती है।
तो उन्होंने इस मामले में एंट्री ली और गाम्बिया ने उनकी मदद मांगी। उसके बाद क्या होता है कि वहां से जो रिपोर्ट वापस आती है उसमें कुछ कफ सिरप, चार कफ सिरप में एक रसायन की मात्रा ज्यादा पाई जाती है जिसका सेवन हानिकारक हो सकता है या उससे वो बीमारियां हो सकती हैं।
हाँ, कि यदि ये ली हो तो संभावना है कि ये बीमारियां हुई हो।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन अभी एक रिसेंटली ये जब हम फॉलोअप इस स्टोरी का कर रहे थे तो रिसेंटली एक न्यूज़ और आई है, कल ही शायद आई है, ठीक है।
जी बिल्कुल बिल्कुल इकतीस तारीख को, इकतीस
तो उसमें उसमें कहा है कि गाम्बिया में तो बाढ़ प्रभावित इलाकों में मेडिकेशन ही नहीं हुआ, मतलब दवाएं ही नहीं दी गई।
हाँ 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 मैं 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 आपको जैसा कि मैं आपको टाइमलाइन के अनुसार बता रहा हूँ, तो उसके बाद क्या होता है कि 29 सितंबर को जो WHO है वो भारत की दवा नियामक एजेंसी CDSCO उसको एक नोटिस भेजता है या उनको एक पत्र लिखता है कि आपके यहाँ जो बनी हुई चार दवाएं, चूंकि गाम्बिया में जो चार कफ सिरप विषाक्त पाई गई थी वह भारत की Maiden Pharmaceuticals नाम की एक कंपनी है नई दिल्ली स्थित, और इसका जो प्लांट है वो Haryana में है, जो मैन्युफैक्चरिंग Sonepat में, Haryana में कुंडली करके एक क्षेत्र है वहाँ का औद्योगिक क्षेत्र, तो वहां पे है कि आपके यहाँ इस इस कंपनी में बनी हुई सिरप जो है वह विषाक्त पाई गई है और आगे की जांच आपको प्रेषित है जैसा भी है।
सोन, Sonepat Haryana.
तो जब भारत को उनतीस तारीख को यह सूचना मिली तो इस पर तुरंत कार्रवाई करते हुए एक अक्टूबर और तीन अक्टूबर, मतलब पिछले माह की शुरुआत में, उन्होंने कंपनी में जांच की, उन्होंने सैंपल्स लिए और यह सब चलता रहा। तब तक यह खबर जो थी केवल अंदरूनी जो सर्कल्स हैं उनमें चल रही थी और जो सामान्य जनता है उसके बीच नहीं थी या सामान्य मीडिया में नहीं थी। इसके बाद एंट्री होती है WHO की, बिल्कुल बड़े रूप से। पांच अक्टूबर को, जैसे कि आप जानते हैं को जो WHO के जो चीफ हैं टेड्रोस एडनॉम, जो इथियोपिया से ताल्लुक रखते हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बताया कि जो हमने जो सैंपल्स जांच किए हैं, जो नमूने लिए हैं, उनमें से चार जो सिरप हैं वो विषाक्त पाई गई हैं, भारत में वो निर्मित हैं और इनका संबंध गाम्बिया की मृत्यु जो हुई है बच्चों की उनसे हो सकता है।
गाम्बिया में।
खैर, यह हुई और WHO ने एक अलर्ट जारी किया, एन सिक्स करके वह अलर्ट है। तो उन्होंने उसमें लिखा और पूरी जानकारी दी कि इसमें यह रसायन ज़्यादा है, डाइथिलीन ग्लाइकोल करके एक रसायन होता है, वह उसकी मात्रा जीरो दशमलव जीरो एक प्रतिशत होनी चाहिए, उससे कुछ ज़्यादा पाई गई है और यह हानिकारक हो सकती है। यह सब जानकारी उन्होंने एक प्रेस रिलीज में दी।
तो WHO ने इसमें कितनी मात्रा पाई? चार जो दवाएं आप बता रहे थे।
जी, इसमें उन्होंने जो मानक है जीरो दशमलव जीरो एक प्रतिशत का, उससे कुछ ज़्यादा पाया है। अभी उनकी डिटेल रिपोर्ट तो सामान्य जनता के लिए शायद अवेलेबल नहीं है, मैंने देखा था, और वह रसायन विज्ञानियों का खैर विषय भी है। तो जो दावे टेड्रोस एडोनम ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में किए और जो लिखित जो पूरी नोटिफिकेशन आई WHO की तरफ से, उन दोनों में अंतर है। जो उन्होंने बोला वो उस नोटिफिकेशन में नहीं लिखा हुआ है, मतलब उस नोटिफिकेशन में यह नहीं लिखा हुआ है कि जो सिरप हैं, जो चार सिरप हैं, वह बच्चों की मौत के लिए कहीं पर भी जिम्मेदार हैं या जुड़ी भी हुई, लेकिन उन्होंने जुबानी बोला जी WHO के प्रमुख ने।
लेकिन जुबानी जुबानी लेकिन उन्होंने बोल WHO ने।
और उसके पश्चात जब यह पाँच तारीख को खबर आ गई तो जो विश्व की जो सभी मीडिया एजेंसियां हैं उन्होंने इस खबर को लिया और फिर इसके ऊपर हो हल्ला चालू हो गया। सबसे पहले एक प्रोपेगेंडा पोर्टल है भारत में जो लगातार भारत विरोधी खबरें और झूठी खबरें, स्क्रीनशॉट आप जानते होंगे, the wire जी
the wire, उसका तो नाम भी ऐसा है कि लायर बोल लो वायर बोल लो, सब एक ही बात है।
हाँ, वो उस, कोई गलत नहीं है और अमेरिकी नागरिक के द्वारा चलाया जाता है। तो उनका क्या हुआ कि उन्होंने एक खबर छापी कि जो भारत में निर्मित कफ सिरप है उसने छाछठ बच्चों को मारा।
ये शीर्षक ही यही था कि भारत में निर्मित।
उसकी जी, उन्होंने the Indian made cough syrup kills 66 children in Gambia ऐसे करके अधिकतर ने लिखा। और इसी ढर्रे पे फिर जो मीडिया है, बीबीसी और जो आपका सीएनएन है और जो आपका या इंडिया टुडे है, अधिकतर जी बिल्कुल बिल, बिल्कुल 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 बिल्कुल।
बीबीसी भी इसमें सबसे आगे था। मीडिया तो वैसे उतावली लगती है, जहीं पे कुछ भारत विरोधी लगता है कि हाँ इसको लपक लो।
जो पश्चिमी मीडिया है उनकी तो चलिए ऑब्लिगेशन जो है अपने मास्टर्स की तरफ है कि वो पश्चिमी जो दवा कंपनियां हैं उनके लिए काम तो करेंगे ही करेंगे, क्योंकि भारत की जो सस्ती दवा कंपनियां मतलब सस्ती दवाएं बनाती हैं उनसे उन्हें बहुत दिक्कत होती है।
नहीं, ये कोविड के बाद से भी हमने देखा है कि भारत का जो फार्मा उद्योग है उसको लेकर के कई तरह के प्रायोजित षड्यंत्र भी हम बोल सकते पूर्वाग्रह उसमें दिखाते हैं।
जी बिल्कुल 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 प्रायोजन पूर्वाग्रह आप कह सकते हैं, तो वह तो चलता ही रहता है। तो उसी को पकड़ते हुए फिर इन सारे जो मीडिया हाउस हैं इन्होंने खबर चलाना चालू कर दिया बिना जांचे परखे, कोई भी ना किसी ने किसी का पक्ष जानने की कोशिश की। और भारत सरकार पे इन्होंने गाम्बिया का जो स्थानीय मीडिया है, एक उनका अखबार है द पॉइंट और द फाटो नेटवर्क करके उनके यहाँ कुछ स्थानीय मीडिया हैं, क्योंकि इतना भी विकसित नहीं है वहाँ का मीडिया।
गाम्बिया के न्यूज़ क्या कह रही थी उस टाइम?
तो वो जो खबरें चला रहे थे तो वो ये कह रहे थे कि या तो इसमें पैरासीटामोल सिरप शामिल हो सकती है या एक बैक्टीरिया होता है ई कोलाई नाम का, इससे हैजा वगैरह यह बीमारियां होती हैं, तो यह इसकी वजह से हो सकता है। मतलब वो इस किसी भी निष्कर्ष पे नहीं पहुँच रहे थे।
जिस पे भारतीय मीडिया पहुँच गई थी।
जी, भारतीय मीडिया को आप जानते हैं निष्कर्ष पे पहुँचने की बहुत जल्दी रहती है, जो मीडिया ट्रायल जिसे नाम दिया जाता है।
हम्म।
तो दवा कंपनियों का मीडिया ट्रायल चालू कर दिया गया और वही हो हल्ला चालू हो गया कि भारत में बनी चार दवाओं से बच्चों की मौत और कि कौन जवाब देगा, नियामक की कमी है, नियमनों की कमी है और कैसे पास होने दिया गया, आदि आदि जो जो भी चिल्लपोजो जिसे कहते हैं हम, वह होने लगी।
हम्म। हम्म।
उसके पश्चात क्या होता है कि 8 अक्टूबर को, 8 अक्टूबर 2022 को जो गाम्बिया के राष्ट्रपति हैं वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं देश का संबोधन करने के लिए, और उसमें वह बताते हैं कि पहली बात तो वो संवेदना प्रकट करते हैं क्योंकि उनके देश में छोटे बच्चों की मृत्यु हुई है, काफ़ी दुखद विषय है।
हम्म। हम्म।
तो वह बताते हैं कि जो बच्चों की मृत्यु है वह बैक्टीरिया से हुई है, हो सकता है दवाओं का इसमें कुछ रोल हो, लेकिन हम स्पष्ट तरीके से कुछ नहीं कह सकते। और मतलब उन्होंने जो जोर दिया वो बैक्टीरिया, बाढ़, इन सब चीजों पे दिया। दवाओं को उसमें अगर आप कहें कि आगे रखा गया तो नहीं रखा गया, जैसा कि यहाँ की मीडिया कर रही थी। मतलब मीडिया ने जो रिपोर्ट्स बना,
तो बाढ़ या बाढ़ के टाइम अक्सर कहीं भी देखा जाता है, महामारी फैल जाती है, बीमारियाँ होती हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं मैं बाढ़ग्रस्त जिले से आता हूँ। मेरा जो जिला है लखीमपुर खीरी, उसका आधे से ज्यादा हिस्सा डूबता जरूर है। एक बार में सौ सौ गांव को घाघरा या शारदा बहा ले जाती हैं। अभी भी वहां पे बाढ़ की तबाही चल रही है अगर आप देखें तो। तो बाढ़ जो कॉन्सिक्वेंसेस लाती है अपने साथ, बाढ़ आई और बाढ़ चली गई, वो तो ठीक है, वहां से तो आदमी विस्थापित हो गया। उसके बाद जो होता है, जो महामारियां फैलती हैं वह ज्यादा घातक होती हैं उनसे, क्योंकि फिर आदमी भागता दौड़ता है। बाढ़ से आदमी पानी आ रहा है तो बच के किनारे हो जाएगा, चला जाएगा, हट जाएगा, परंतु महामारी से आप नहीं बच सकते, यह होता है। खैर, मुद्दे पर हम वापस आते हैं। तो गाम्बिया के राष्ट्रपति ने यह सब बातें कही और 8 तारीख को ही कंपनी जो Maiden Pharmaceuticals है उन्होंने एक बयान जारी किया कि हम सभी मानकों का पालन करते हैं, हमारे पास लाइसेंस एक्सपोर्ट का और बिना जांच के मिलता ही नहीं है, और इन सिरप को हम सिर्फ गाम्बिया में बेचते हैं, भारत में नहीं बेचते। इस जिस नाम से ये मैक्रब और ऐसे करके जो इनके नाम हैं सिरप्स के, हम केवल गाम्बिया में बेचते हैं और भारत में हम नहीं बेचते, और हम सभी मानकों का पालन करते हैं, हमारे हमारी दवाएं सुरक्षित हैं। इन्होंने यह बयान दिया। अब उसके पश्चात क्या हुआ, 8 तारीख को ही एक इनके डायरेक्टर हैं नरेश गोयल, मेडन फार्मा के, उन्होंने एक हिंदी दैनिक है, हिंदी अंग्रेजी दैनिक आपका द ट्रिब्यून करके, जी, यह आपके पंजाब और Haryana क्षेत्र में काफ़ी पढ़ा और देखा जाता है। तो उन्होंने उनसे बात करते हुए उन्होंने कहा कि जो हमारी दवाएं हैं वह सुरक्षित हैं और हम पे जो आरोप लगा जा, लगाए जा रहे हैं उनमें मुझे कोई मेरिट नहीं दिखती, निराधार टाइप के हैं, और जो बच्चों की दुखद मृत्यु हुई है उसके पीछे बैक्टीरिया सबसे बड़ा कारण है और इसके पीछे फ्रांस से आई हुई एक दवाई कारण हो सकती है। हालांकि द पैम्फलेट इस बात की अन्य सूत्रों से पुष्टि नहीं कर सकता है, परंतु उन्होंने यह कहा और उन्होंने उन्होंने भी बैक्टीरिया
उस दवा कंपनी के डायरेक्टर ने जिस पे आरोप लग रहा है, ये उसका बयान था।
जिस पे आरोप लग रहा है, जी, जो अभी उस पे उसका बाद में फिर जो है लाइसेंस पे भी अब खतरा है और वहाँ पे जो उत्पादन है वो भी रोक दिया गया है। तो खैर जब यह हो गया तो उसके पश्चात क्या होता है, कंपनी का बयान आता है, लेकिन खबरें फ्लोट हुआ करती हैं लगातार बहस। और एक भारत में आप जानते होंगे एक्टिविस्ट हैं दवाओं के मामले में, दिनेश ठाकुर करके उनका नाम है।
ये भी वायर से जुड़े हुए हैं।
जी, ये वायर से जुड़े हुए हैं और बहुत काफी दिनों से जुड़े हुए हैं। इनका इनका जो प्रभाव है, इनका प्रभाव प्रारंभ हुआ आपका 2013 और 12, मतलब कुछ सालों पहले से। दरअसल अमेरिका में एक रैनबैक्सी केस हुआ था, मतलब केस काफी कंपनियों के खिलाफ हुआ था। तो रैनबैक्सी आप जानते हैं भारत की बहुत बड़ी दवा निर्माता कंपनी थी, तो उसके उसे सन फार्मा ने कुछ साल पहले खरीदा है। तो ये उसमें विसल ब्लोअर जिसे बोलते हैं, मतलब जो एक्टिविस्ट टाइप का होता है, क्रांतिकारी, ये उसमें विसल ब्लोअर बने थे और जो दवा कंपनियों के खिलाफ बयान वगैरह दिए और ये सब इन्होंने किया था।
क्रांतिकारी।
लोग बताते हैं कि इसके लिए इनको काफी एक बड़ा अमाउंट उन्हें मिला। खैर, तो उन्होंने क्या किया, ये लोग जैसे ही ये खबर आई, इन्होंने एक बड़ा सा थ्रेड बना के ट्विटर पे डाल दिया कि भारत में दवाओं में नियमनों में यह कमी है, वह कमी है, ऐसा होता है, वैसा होता है। और जो जेनेरिक इंडस्ट्री भारत की बहुत बड़ी है, जेनेरिक इंडस्ट्री दुनिया का दवा खाना है हम, तो उन्होंने उस पर प्रहार करने प्रारंभ कर दिए।
तो जेनरिक दवाओं के उपयोग के लिए अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कहा है कि इनके उपयोग को बढ़ावा देना चाहिए।
जी बिल्कुल, सरकार जो दवा, जो फार्मा इंडस्ट्री है उसको लेके बहुत गंभीर है, क्योंकि यही कुछ मतलब ये सेक्टर्स ऐसे हैं जो विश्व में हमें लीडर बनाते हैं, जिनमें हमसे आगे कोई नहीं है या हमसे अच्छा कोई नहीं है, हमसे किफ़ायती कोई नहीं है। तो सरकार ने इसके लिए जन औषधि केंद्र, जैसा कि आप जानते हैं, और जेनरिक दवाओं को बनाने के लिए एक पीएलआई स्कीम होती है, प्रॉफिट लिंक्ड इंसेंटिव। उसमें क्या होता है, सरकार काफ़ी सारे फायदे जो है कंपनियों को देती है उनका अपना प्रोडक्शन स्टार्ट करने के लिए, भारत में आके व्यापार करने के लिए, वह जो है चालू कर रखी है। इसके अतिरिक्त दवा क्षेत्र जो है उसका जो कच्चा माल होता है, एपीआई बोलते हैं उन्हें, तो रॉ मटेरियल तो पहले वो चीन से अधिकतर आता था भारत में, और अब उसके लिए भी सरकार बहुत प्रयास कर रही है और बहुत सारे एपीआई अब भारत में ही बन रहे हैं, लगभग आत्मनिर्भर आप कह सकते हैं उसमें, क्योंकि कुछ दवाएं ऐसी होती हैं जो नहीं आ सकती, परंतु बड़े स्तर पे हम उस मामले में आत्मनिर्भर हो चुके हैं।
तो ऐसा तो नहीं है कि जब भारत इस तरह की तैयारियां करने की कोशिश कर रहा है तो ये प्रायोजित षड्यंत्र उसी वजह से भारतीय दवा कंपनियों को इस तरह दिशा में दिखाना,
बिल्कुल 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 बिल्कुल। आप देखिए ना कि जो भी इंडस्ट्री भारत में राइज पे होती है उसको सैबोटाज, मतलब उस, उस उसके खिलाफ षड्यंत्र या उसके खिलाफ दुष्प्रचार, पूर्वाग्रह, इनकी भरपूर भरसक कोशिश होती है। और मैं अभी आपको एक घटना के साथ बताऊंगा WHO के पूर्वाग्रह के बारे में कि क्या होता है। खैर अब हम घटना पे अपनी वापस आते हैं और 10 अक्टूबर को, मैंने 8 अक्टूबर को आपको बताया कि वह राष्ट्रपति ने संबोधन दिया और पूरा जो मामला चलता रहा भारत के मीडिया में उस पर हो हल्ला मचता रहा।
राष्ट्रपति का संबोधन,
10 तारीख को गाम्बिया की जो स्थानीय पुलिस है उसको मामला दे दिया गया जांच करने के लिए, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होता है, और 11 तारीख को जो है इसमें फिर हमने मेडन से बात करने की कोशिश की, परंतु उन्होंने बात करने से मना कर दिया। और इसमें मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि यह जब पूरा जो मामला आया तब पैम्फलेट ने जो इस पे स्टांस लिया, जो हमने जो रुख अपनाया, हमारा रुख ये नहीं था कि हमें कोई खबर ब्रेक करनी है या हमें बस हाँ आ गया तो हमें फिर मीडिया की तरह जो है फार्मा बैशिंग करनी है या भारत बैशिंग करनी है, हमारा वह कभी भी उद्देश्य नहीं रहता है। तो मैंने जब मेरे पास यह स्टोरी आई तो मैंने इसकी तह तक जाने की कोशिश की और जो सच्चाई है, जो तथ्य हैं, उनको पता लगाने का प्रयास किया। तो इसके लिए गाम्बिया का पक्ष जानना सबसे जरूरी था और गाम्बिया का पक्ष जानने के लिए भारत में सबसे अच्छा रास्ता है कि आप उनके जो राजदूत हैं, दूतावास से संपर्क साधिए।
दूतावास।
तो मैंने छः तारीख को, छः अक्टूबर को उनके दूतावास में संपर्क साधा, मेरी बातचीत हुई, उनके जो एम्बेसडर हैं यहाँ पे मुस्तफ़ा जवारा जी हैं, उनने मुझसे बात की। मैंने उनसे पूछा कि सर आप ये बताइए कि यह जो घटना सामने आ रही है, जो बच्चों की दुखद मृत्यु हुई है, क्या आप इस चीज को लेकर कंफर्म है या आपकी सरकार इस बात को लेके एकदम स्पष्ट कह सकती है कि जो सिरप है, जो चार कफ सिरप जिनको विषाक्त पाया गया है, वह ही इन बच्चों की दुखद मृत्यु के पीछे है? तो उन्होंने, उनका जवाब यह था कि हम अभी इस विषय में कुछ नहीं कह सकते या ना, ऐसा नहीं है, अभी हम इस मामले में, अभी हमारी जांच चल रही है और मैं अभी इस मामले पे कुछ नहीं कह सकता।
हम्म हम्म
और गाम्बिया और भारत के संबंध बहुत अच्छे हैं और वैक्सीन मैत्री के समय हमें वैक्सीन भी दी थी भारत ने।
हम्म
तो उन, उनका यह जवाब आया। हमने स्टोरी में और जब हमने पता लगाया तो हमने सारी नोटिफिकेशंस देखी, WHO की देखी, जो स्थानीय मीडिया था हमने उसको देखा और जो भी जितनी भी खबरें चल रही थी हमने सबको देखा। उसमें कहीं पर भी यह नहीं लिखा हुआ था कि जो भारत में निर्मित दवाएं हैं वह बच्चों की मौत का कारण है, परंतु भारतीय मीडिया ने जो किया मैंने आपको बताया। खैर, उसके पश्चात क्या होता है कि एक घटना होती है इंडोनेशिया में पिछले 20 अक्टूबर के आसपास, चल साल भर से रही थी, 20 अक्टूबर को वो ब्रेक होती है कि इसी acute kidney injury जो मैंने बताया आपको, वह वहां भी पाई जाती है।
हम्म। हम्म।
चौहत्तर बच्चों की मृत्यु का वहां पे आंकड़ा आ जाता है और वर्तमान में यह आंकड़ा करीब डेढ़ सौ के करीब पहुंच गया है इंडोनेशिया में, जो साउथ ईस्ट एशिया में स्थित एक राष्ट्र है।
इंडोनेशिया
तो क्या होता है कि इसमें, उसमें भी बिल्कुल वैसा ही आप मोडस ऑपरेंडी कह लें या जो सिलसिला है वैसा ही होता है। बच्चे बीमार होते हैं, सिरप पे आरोप लगाया जाता है, कुछ सिरप पकड़ी जाती हैं और सिरप बैन की जाती हैं। बिल्कुल ऐसा ही हुआ। इंडोनेशिया में पांच कफ सिरप बैन को पकड़ा गया कि यह विषाक्त है और पैरासीटामोल पे कंप्लीट बैन सिरप पे।
बैन कर दी गई।
खैर, इंडोनेशिया में यह सब हुआ और बड़ी संख्या पे बच्चे मरे। परंतु अब आप देखेंगे कि WHO का पूर्वाग्रह और दोहरा मापदंड जो है वो कहाँ पे आता है। जब भारत में निर्मित सिरपों की बात आई भारत में निर्मित जो चार सिरप थी वह जब विषाक्त पाई गई तब उन्होंने एक लंबा सा चिट्ठा निकाला कि Haryana में बनी हुई है, यह बैच नंबर है, यह इसका नाम है, और मतलब उसका जितना भी आप कह सकते हैं तिया पांचा जो भी था सब उन्होंने लिख के रख दिया है।
प्रेस कॉन्फ्रेंस की बाकायदा।
पूरी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर ली और दुनिया की मीडिया ने भी उसे चला दिया। आप इंडोनेशिया वाले प्रकरण पे आइए, WHO की तरफ से कोई भी ऑफिशियल रिलीज मुझे अभी तक तो मिली नहीं है, ना उन सिरप का नाम लिया गया कहीं कि ना घटना का जिक्र है, मीडिया में जिक्र यह है कि हाँ बच्चे मर रहे हैं और वहां पे एक्शन लिया जा रहा है।
न घटना का ज़िक्र मीडिया ने किया।
जैसा कि सामान्य एक मीडिया का जो काम होता है, संदेश को पहुंचाना, खबर को पहुंचाना, वैसा हो रहा है वहां पे। वहां पे यह आरोप नहीं लगाया जा रहा है कि यहाँ तो दवा कंपनियां ही खराब हैं या उनको सबोटाज करने की वो कोई कोशिश नहीं हो रही, परंतु भारत के विषय में जब यह था तब उन्होंने पूरी तरीके से भारत की जो फार्मा उद्योग है, जो भारत की दवा कंपनियां हैं, उनको बिल्कुल एकदम निशाने पे ले लिया। तो यह पूर्वाग्रह WHO का।
तो अर्पित, अभी गाम्बिया जो कफ सिरप और सत्तर बच्चों की मौत का मामला, इसमें सबसे ताज़ा न्यूज़, सबसे रिसेंट न्यूज़ क्या है इसमें?
अ, अगर आप सबसे ताज़ा अपडेट की बात करें तो इसमें यह अप, अपडेट आया है कि जो गाम्बिया की स्थानीय दवा नियामक एजेंसी है एमसीए करके, उसके एक अधिकारी हैं टिजान जेलो, उन्होंने 31 अक्टूबर को एक प्रेस वार्ता की, जैसा कि हमें स्थानीय मीडिया से पता चला वहाँ के, और उसमें उन्होंने काफ़ी सारे नए खुलासे किए, नई जो इस विषय में जो बातें हैं वो आप बताई कि क्या-क्या अब तक हुआ है और अब तक हमारी क्या फाइंडिंग्स है, क्या हम अब तक जान सके हैं। तो अगर मैं उसका कुल जमा आपको बताऊं एक लाइन में अगर मैं कहूं, तो उन्होंने कहा है दवा जो भारत में बनी हुई चार दवा हैं वो वह कारण नहीं है जिनसे बच्चों की मृत्यु हुई है। बाकी जी
शब्द अगर बोलें क्या लिखा है उन्होंने?
आ, शब्द सा मैं आपको बताता हूं। इन्होंने लिखा हुआ है कि जो सत्तर बच्चों की मृत्यु हुई है उनमें से कई बच्चे ऐसे हैं जो बिना किसी दवा लिए ही जो है उनकी मृत्यु, जिनकी मृत्यु हो गई बिना किसी दवा लिए, मतलब उन्होंने कोई मेडिकेशन लिया ही नहीं।
हम्म हम्म। जिनकी मृत्यु हुई।
उसके पश्चात वो कहते हैं कि जो सत्तर बच्चे हैं हमने उनमें से कुछ का सैंपल लिया है और उनके जो मेडिकेशन है, उनके द्वारा जो ली गई दवाएं हैं वह सुरक्षित हैं और उनमें कोई जो है वो अफेक्टेड नहीं है, मतलब उनमें कोई गड़बड़ नहीं पाई गई है। उसके बाद वो कहते हैं कि सो आफ्टर एनालाइजिंग दो सैंपल्स, मतलब वो जब उन नमूनों को इन्होंने जांच की तो वो कहते हैं कि अधिकतर बच्चे, पंचानवे प्रतिशत बच्चे ऐसे थे मरने वालों में से जिनकी दुखद मृत्यु हुई, वह बाढ़ग्रस्त क्षेत्र से आते हैं। पंचानवे प्रतिशत बच्चे, मतलब आप वही अंदाजा लगा सकते हैं कि महामारी का प्रकोप हुआ, फिर जो बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों के बच्चे थे इस सही केयर ना मिलने की वजह से उनकी बेचारों की दुखद मृत्यु हो गई। वो कहते हैं कि आ, 90 to 95 percent of those sample show the presence of six different bacteria. जो बात शुरू से वहाँ के राष्ट्रपति, पैम्फलेट और अन्य लोग कहते आ रहे हैं कि मात्र सिरप ही नहीं, बैक्टीरिया इसका सबसे बड़ा कारण है। तो ये कहते हैं कि हमने जितने भी सैंपल्स कलेक्ट किए, जो नमूने लिए, उनमें अधिकतर में बैक्टीरिया का जो प्रिविलेंस है, मतलब बैक्टीरिया जो है सबसे ज़्यादा बार प्रेजेंट रहा है और सबसे ज़्यादा डैमेजिंग वही चीज़ है और बच्चों की मृत्यु में सबसे बड़ा कारक है वो, उन्होंने यह कहा है।
डैमेज कर रहा हूँ।
और उन्होंने अपने जो जो प्रेस वार्ता है उसको खत्म करते हुए कहा कि and as I made it clear a good number of kids died without taking any kind of medication. मतलब जो काफी बड़ी संख्या है, जिसे आप कहते हैं लायन शेयर, मेजर चंक, वो बच्चों का जो है वो बिना किसी दवा लिए ही उपचार नहीं मिला या उन्होंने वह दवा नहीं ली, जिसकी वजह से उनकी मृत्यु होना बताया जा रहा है।
उन्हें उपचार तक ही नहीं मिला और उनके मृत्यु
और उन्होंने ऊपर एक जगह लिखा भी है कि अब इससे यह सिद्ध होता है कि भारत में उनका एक रीजनल जो चैनल है द फाटो नेटवर्क करके, उसमें उन्होंने लिखा भी है कि भारत में बनी हुई कफ सिरप इसके पीछे हो सकता है नहीं है, या ऑलमोस्ट उन्होंने यही कहा कि नहीं है। तो अब आप देख सकते हैं कि कैसे क्या रहता है।
तो ये गाम्बिया प्रकरण अगर शुरू से लेकर अब तक 31 अक्टूबर तक का अगर हम देखें तो इसमें वही डेवलपमेंट है।
जी जी
पैम्फलेट द पैम्फलेट ने शुरू में अर्पित नहीं उस पर रिसर्च की थी, उसमें एम्बेसी से बात करना, गाम्बिया की राष्ट्र, राष्ट्रीय मीडिया चैनल से इस बारे में क्या बात कर रहे थे, उस सब जानकारी जुटा करके हमने ये पाया था कि जो हमने उस वक्त पाया था द पैम्फलेट ने, वही खबर इकतीस अक्टूबर को आती है कि इसमें कफ सिरप की बात तब आती अगर मेडिकेशन हुआ होता, और यही सब बातें जो मीडिया नहीं दिखाता है।
जी बिल्कुल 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 नहीं दिखाता है।
मीडिया वो बात करता है जिसमें ये दिखाया जाए कि भारत किस तरह से कहीं पे जिम्मेदार है।
जी बिल्कुल
ये वही मीडिया अक्सर जो कोविड में शवों को दिखाता है, अपने जो ट्रक भर भर की इनकी जो लाशें जहाँ कब्रिस्तान ही नहीं मिले विदेशों में, अमेरिका, इटली या यूरोप में कई राष्ट्र ऐसे थे, उस पर ये बात नहीं करते हैं।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल
हमारे देश में बैठे कई लोग जैसे सिद्धार्थ वरदराजन जैसे लोग भी हैं जो फोटोशॉप को ही जर्नलिज्म कहने लगे हैं।
जी बिल्कुल
अमेरिका के नागरिक होने के बाद भारतीय चीज़ों से उन्हें कंसर्न रहते हैं कि भारत में क्या हो रहा है, उस पर उनकी सारी निगाह रहती है। और अगर कहीं पे इस तरह का दुष्प्रचार जिसको कहते हैं वो करना हो तो उसमें हमारा मीडिया चैनल सबसे आगे रहता है।
बिल्कुल। उसमें उसमें अगर मैं आपको एक हास्यास्पद बात बताऊँ तो सिद्धार्थ वरदराजन के एक भाई हैं टुमकू वरदराजन, भारत के आलोचक हैं और जहाँ तक ब्रिटिश नागरिक हैं, मतलब भारत हैं, भारतवंशी हैं, परंतु चूँकि भारत के नागरिक होके उतनी ज़्यादा फियर्स जिसे वो जिसे वो आलोचना कहते हैं और जिसे यहाँ पे हम देशद्रोही मानेंगे क्योंकि वो ऐसी बातें करते हैं।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म।
उन्होंने वहाँ पे लिखा है कि भारतीयों को एक बड़े प्रोटेस्ट में उतर जाना चाहिए क्योंकि उनके भाई के घर रेड पड़ गई है।
ये जो अभी हाल ही में मेटा प्रकरण पे हो रहा है।
जी जी जी, जो मेटा प्रकरण हुआ है दूसरा, तो यह अब उसमें निकल के आया है।
हाँ हाँ। तो ये तो जर्नलिज्म की नई डेफिनेशन लिखना चाह रहे हैं जिसमें एलिगेशंस हैं, जिसमें
वो अपने हिसाब से अपने पिन पॉइंट्स पे डिफाइन करते हैं जर्नलिज्म, यह जर्नलिज्म है और यह नहीं है, और सर्टिफिकेशन जिसे कहते हैं।
हम्म हम्म। हाँ।
खैर गाम्बिया विवाद पे अगर हम वापस आए तो आप जैसा कि कह रहे थे कि जब विवाद बढ़ा और जब मीडिया को दिखा कि इसमें मसाला मिल सकता है, भारत को नीचा दिखाया जा सकता है, तब कोई भी छोटे से लेके बड़ा तक, द प्रिंट, हाँ, द प्रिंट से लेके Wire, Indian Express, Times of India, India Today, कोई भी मेजर जो मेजर माइनर पब्लिकेशन जिनको भी भूख है उस, उस झूठे क्लिक बेट्स की, तो किसी ने नहीं छोड़ा भारत की फार्मेसी को बैश करने में।
हम्म हम्म। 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 तो होड़ लग जाती है उनमें। हम्म हम्म। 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 क्लिक बेट्स। हम्म। हम्म।
और अब जब यह बात सामने आई है तो मतलब अगर आप देखें तो आप उंगलियों पे गिन सकते हैं कि कितनों ने लिखा है, शायद आधे दर्जन को भी उनका आंकड़ा ना पार करे।
हम्म। हाँ, तब उनमें मतलब ये उत्सुकता नहीं दिखती है उसी तरह की।
नहीं, नहीं, क्योंकि उसमें मसाला नहीं है।
तो ये वैसा ही है, भारतीय मीडिया की बात करें या वैश्विक मीडिया की हम लोग बात करें तो पहले झूठ को फ्रंट पेज पे छापना और माफीनामा अगर मांगे तो कुछ इतने बेशरम हैं कि वो तब भी साबित करते रहते हैं, नए फोटोशॉप बनाते हैं, नए ईमेल बनाते हैं वायर जैसे।
बिल्कुल जी,
लेकिन कई बार प्रिंट मीडिया कम से कम ऐसा करता है कि माफीनामा वो ऐसी जगह पे छापा होता है जहाँ पे किसी की नज़र भी नहीं पड़ती है, लेकिन जब दुष्प्रचार करना होता है तो बाकायदा फ्रंट पेज पे हेडलाइंस में होता है।
बिल्कुल, जब प्रिंट, जी
भारत विरोधी खबरें अक्सर ऐसी होती हैं।
जी
तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कैसा नहीं, हम ऐसे ही और खुलासे भी करते रहेंगे। हम जैसा कि हमारा वायदा रहा है, हम न्यूज़ बिहाइंड द न्यूज़, खबरों के पीछे की खबर जिसे कहते हैं। तो ये थी हमारी चर्चा, आपने जो सुनी गाम्बिया में कफ सिरप से उपजे इस विवाद को, विवाद ही है जिस तरह से भ्रामक हेडलाइंस, भ्रामक खबरों में आपने देखा, और इसका अभी क्या निष्कर्ष है क्या नहीं, हम इसको आगे जो भी इसमें फॉलोअप स्टोरीज होंगी हम आपके सामने लाते रहेंगे।
जी।
देखते रहिए द पैम्फलेट। धन्यवाद।